Dipa knitting चैनल में मैं आज आपको छोटे बच्चे के लिए एक Mitten का डिजाइन लेकर आई हूँ। ये बनाना बहुत ही इजी है और इसमें मैं डोरी भी लगा रही हूँ। देखिए ये डोरी है, डोरी इस तरीके से खुल जाता है। बच्चे के आसानी से पहनाने के लिए मैं ये डोरी डाल रही हूँ। ये बनाना बहुत ही इजी है और आप आसानी से किसी भी साइज में बना सकते हैं। देखिए ये कलाई के हिसाब से आपको बनाना होता है बॉर्डर। और देखिए इसका ऊपर का हिस्सा बहुत ही सुंदर है, मैं आपको दिखाना चाहती हूँ। देखिए इस तरीके से ऊपर का हिस्सा में आता है और ये नीचे में इस तरीके से। ये आप छोटा और बड़ा साइज का बना सकते हैं। आपको किस साइज में चाहते हैं उस साइज में ये आराम से बन जाता है। मैं स्टेप बाय स्टेप बताती हूँ। आइए देखते हैं ये खूबसूरत Mitten किस तरीके से बनानी है। ये न्यू मंथ बेबी से छः महीने के बेबी के लिए आराम से आ जाता है। अब देखिए इसमें लिए मैं बत्तीस फंदे डाल रही हूँ इधर। अब बत्तीस फंदे डालने के बाद ये इसकी सीधी साइड है और ये कलाई के हिसाब से आप बीन सकते हैं फंदे कम बेसी करा कर, कोई बात नहीं है। इसमें मैं बत्तीस फंदे ले रही हूँ, आप भी इसी तरीके से बत्तीस फंदे लेकर बनाने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। आपका बच्चे का जितनी कलाई का हिसाब है उसी हिसाब से बनाइएगा, छोटा और बड़ा साइज का। बहुत ही आसान है और आसानी से आप बना सकते हैं। अब देखिए एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, इस तरीके से हम इधर वन बाई वन का रिब डिजाइन बनाएंगे। मतलब कलाई में आपको फ्लेक्सिबल बॉर्डर डिजाइन बनाना होता है। बॉर्डर आप कोई भी डाल सकते हैं, ज़रूरत नहीं है कि वन बाई वन का रिब डिजाइन बनानी है। अब देखिए मैं सारी इसी तरीके से बिनती है, लास्ट में आ रही हूँ, लास्ट का एक फंदे उल्टी बिनाई। देखिए इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए इसका दूसरी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई। मतलब जिन फंदा जिस तरह का है उसी तरीके से बिनने हैं, उल्टी फंदे उल्टे बिनने हैं और सीधी फंदे सीधी बिनने हैं। इसी तरीके से आपको बनानी है। मैं सारी इसी तरीके से बिनती हूँ। जिन बॉर्डर डिजाइन इस तरीके से खींचने के बाद छोटा और बड़ा हो जाता है, इसको फ्लेक्सिबल बॉर्डर डिजाइन बोला जाता है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ, लास्ट का एक फंदे उल्टी बिनाई। देखिए इस तरीके से बनाइएगा बॉर्डर। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनती हूँ, एक सीधी एक उल्टी बिनकर, मतलब दोनों साइड से आपको इसी तरीके से बिनने हैं। फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा बिनाई, मतलब जिन फंदा जिस तरह का है उसी तरीके से बिनने हैं दोनों तरफ से। मैं इसी तरीके से बिनती हूँ। इस तरीके से आपको डेढ़ से दो इंच तक बॉर्डर में बिनने हैं। मैं इसी बात को रिपीट करते हुए इतनी बीन चुकी हूँ। देखिए ये फ्लेक्सिबल बॉर्डर डिजाइन है और इतनी बीन चुकी हूँ मैं। ये हरारी दो इंच में बन रहा है। देखिए ये सीधी साइड है, मतलब ये धागे से आप सीधी साइड पता कर सकते हैं। फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए तीन फंदे बिनने हैं, दो और ये तीन, तीन फंदे बिनने के बाद अब देखिए इधर उल्टी फंदे हैं, ये आपको इस तरीके से बनानी है। अब देखिए ये वाला बिनने हैं।
मतलब एक फंदे बढ़ानी है, तीन फंदे बीनने के बाद एक, दो, तीन, फिर एक फंदे बढ़ाएंगे। मतलब ये गांठ वाला है, इसको आपको इस तरीके से सीधी बिनाई बीनने है। देखिए फिर तीन फंदे बीनेंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे बीनने के बाद एक फंदे फिर से बढ़ानी है। देखिए इस तरीके से, और लास्ट में जितनी फंदे रहता है उसको आपको सीधी सीधी बीनना है। देखिए इस तरीके से बनाइएगा सीधी सीधी बीन कर। मैं सारी इसी तरीके से बीनती हूँ। ये इसकी सीधी साइड है। अब देखिए इसकी उल्टी साइड में फर्स्ट फंदा बिना बिना और सारी फंदे सीधी सीधी। देखिए इस तरीके से बनाइएगा सारी फंदे सीधी सीधी बीनकर। मैं इसी तरीके से बीनती हूँ। दोनों तरफ से इस तरीके से धारी वाला डिजाइन बनानी है सीधी और उल्टी साइड में, इसलिए हम दोनों साइड से सीधी सीधी बीनेंगे, सीधी और उल्टी दोनों साइड से। अब देखिए ये इसकी उल्टी साइड है, इस साइड से हम सारी सीधी सीधी बनाएंगे, लास्ट का एक फंदे उल्टी बिनाई इस तरीके से बनानी है। ये इसकी उल्टी साइड है और ये सीधी साइड से फिर आपको इसी तरीके से फंदे बढ़ाते हुए बीनने हैं। देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना इस पर हम चार फंदे बीनने के बाद बढ़ाएंगे। देखिए दो, तीन, चार, चार फंदे बीनने के बाद एक फंदे बढ़ानी है। देखिए इस तरीके से लेना है, निडल में डालनी है और सीधी बिनाई बीनने है। देखिए इस तरीके से फिर चार फंदे बीनने हैं, एक, दो, तीन, चार। फिर एक फंदे ये गांठ वाला निडल में चढ़ानी है और सीधी बीननी है। देखिए इस तरीके से हम फंदे बढ़ाएंगे। फिर चार, एक, दो, तीन, चार, फिर गांठ वाला लेना है, निडल में चढ़ानी है, फिर सीधी बिनाई बीननी है। इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए चार फंदे बीनने के बाद फिर एक फंदे बढ़ानी है। देखिए इस तरीके से। अब लास्ट में जितनी फंदे रहता है उसको आपको सीधी सीधी बीनने हैं। मैं इसी तरीके से सीधी सीधी बीनती हूँ। बॉर्डर आपका बच्चे का कलाई का हिसाब से बनाना होता है और इसका ऊपर इस तरीके से हम दोनों तरफ से सीधी सीधी बुनकर ये धारी वाला डिजाइन बनाएंगे, जिसकी वजह से इसका ऊपर का साइड भी फ्लेक्सिबल हो, इसलिए मैं इस तरीके से बना रही हूँ, जिसकी वजह से बच्चे आराम से पहन सके। अब देखिए दो धारी इसमें बन चुका है। इसी तरीके से दोनों तरफ हम धारी वाला डिजाइन बनाएंगे। इसके लिए आपको दोनों साइड से सीधी सीधी बिनाई बीनना है इस तरीके से। अब देखिए मैं इस तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे सीधी सीधी बीनते हुए। अब देखिए मैं इस तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ।
और लास्ट का फंदे में उल्टी बिनाई बिन रही हूँ। ये लास्ट का फंदा है, इसे इस तरीके से उल्टी बिनाई बिनना है। अब देखिए ये इसकी उल्टी साइड है और ये सीधी साइड से फिर हम इसमें बनाएंगे। इसमें मैं ये दो धारी फंदे बढ़ाते हुए बना रही हूँ। इसी तरीके से आप आपका बच्चा का साइज का हिसाब से कलाई का नाप लेकर इस तरीके से बनाइएगा, दो धारी फंदे बढ़ाते हुए। अब इसका ऊपर हम ये सीधी साइड से बिना फंदे बढ़ाए हुए बिनेंगे, मतलब अब इसका ऊपर कोई भी फंदे बढ़ाए भी नहीं बिनने हैं, मतलब धारी वाला तो डिजाइन आपको बनानी है। अब आप किसी भी साइज में बना रहे हैं, इसकी बात आपको फंदे बढ़ाने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो इसी तरीके से आपको सीधी सीधी बनानी है। मैं इसी तरीके से सीधी सीधी बीनती हूँ। ये सीधी साइड से है, दो धारी इसमें फंदे बढ़ाते हुए बना रहे थे और इसका ऊपर हम बिना फंदे बढ़ाए हुए बाकी का धारी वाला डिजाइन बनाएंगे। देखिए मैं इस तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे सीधी सीधी बीनते हुए। अब देखिए ये इसकी सीधी साइड से है और उल्टी साइड से फिर हम इसी बात को रिपीट करेंगे, मतलब ये धारी वाला डिजाइन फिर से बनाएंगे बैक साइड से भी। फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे सारी फंदे सीधी सीधी, देखिए इस तरीके से बनानी है। अब देखिए मैं इस तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ, सारी फंदे सीधी सीधी बीनते हुए। ये gloves बहुत ही सुंदर बनकर आता है, आप भी ज़रूर ट्राई करिए। देखिए ये लास्ट का फंदा है, इसको आपको उल्टी बिनाई बीनना है। अब देखिए ये इसका सीधी साइड से इसका ऊपर मैं ये दो धारी फंदे बढ़ाते हुए बिना रही थी। अब इसका ऊपर बिना फंदे बढ़ाए हुए बाकी का धारी बीनती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। ये आप कलाई का हिसाब से बनाएंगे तो ये आपसे आप छोटा और बड़ा साइज का बन जाता है। ज़रूरत नहीं है कि आपको इसी तरीके से मेरा साइज का हिसाब से बनाने का। मैं सिर्फ आपको फॉर्मेट बता रही हूँ जिसकी वजह से आप आराम से बीन सकें। अब देखिए इसका ऊपर मैं बिना फंदे बढ़ाए हुए इसी तरीके से बीनती हूँ, इसी बात को रिपीट करते हुए। अब देखिए ये बॉर्डर बीनने के बाद कितनी बना रही हूँ ये मैं गिनकर दिखाती हूँ। ये बॉर्डर है, इसका ऊपर देखिए कितनी धारी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ धारी है इसमें। अब ये नौ धारी बनने के बाद इसका ऊपर थोड़ी अलग से आपको बीनना है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ धारी बनने के बाद इसका ऊपर घटाई करेंगे। ये साइज का हिसाब से किस तरीके से छोटा और बड़ा बना सकते हैं ये मैं दिखाने के लिए मेजरमेंट लेने के तरीके बता रही हूँ। देखिए ये बॉर्डर है, ये कलाई का हिसाब से आपको बनानी है। ये कलाई है, ये कलाई छोटा और बड़ा हो सकता है। ये फ्लेक्सिबल बॉर्डर डिजाइन बनाने के बाद ये आपसे आप निकाल और लगा सकते हैं। साइज का हिसाब से फंदे कम बेसी लेकर इस तरीके से धारी वाला डिजाइन बनाइएगा। दो धारी में आपको फंदे बढ़ाते हुए बीनने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात में आपको बिना फंदे बढ़ाए हुए बीनने हैं, मतलब यहाँ तक हम फंदे बढ़ाए थे दो धारी में। अब देखिए इतनी बीनने के बाद इसका ऊपर घटाई करेंगे। उम्मीद है ये Mitten आप किस तरीके से किसी भी साइज में बना सकते हैं ये मैं आपको बता चुकी हूँ, जिसकी वजह से आप आराम से बना सकते हैं। अब देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना इधर से हम घटाई करेंगे। देखिए दो।
तीन और ये चार, चार फंदे आपको बीनने हैं। चार फंदे बीनने के बाद कटाई करेंगे, दो फंदे एक साथ दो का एक, इस तरीके से। बहुत ही इजी है। देखिए इस तरीके से बनाइएगा। फिर से चार फंदे, एक दो तीन चार, फिर से दो फंदे दो का एक। देखिए इस तरीके से बनानी है, बहुत ही इजी है और आप आसानी से बना सकते हैं। आप भी जरूर ट्राई करिए, दोस्तों से शेयर करना मत भूलिए। अभी तक Dipa knitting चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए इस तरह का आसान और यूनिक प्रोजेक्ट पाने के लिए। देखिए चार फंदे बिनने के बाद फिर दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से बनानी है। मैं सारी इसी तरीके से बीनती हूँ, एक दो तीन चार, फिर दो फंदे एक साथ दो का एक। अब फिर से देखिए चार फंदे बिनने के बाद दो का एक, एक दो तीन चार, और लास्ट में फिर दो फंदे रहता है, इसको आपको दो फंदे एक साथ दो का एक बीनने हैं। देखिए इस तरीके से। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब इसका बैक साइड से बनाएंगे। इसका बैक साइड से थोड़ी अलग से बिनने हैं। फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे। अब देखिए एक दो तीन चार, चार बिनने हैं। चार बिनने के बाद इसमें हम दो फंदे दो का एक गरा रहे थे, इसमें आपको उल्टे बिने बिनने हैं। देखिए इस तरीके से। फिर से धागे पीछे लेकर जाना है और चार फंदे बिनने हैं, एक दो तीन और ये चार, इस तरीके से। अब फिर इसमें हम दो फंदे दो का एक गरा रहे थे, इसमें आपको उल्टे बिने बिनने हैं। देखिए इस तरीके से बनाते जाना है। मैं इसी तरीके से बीनती हूँ। अब देखिए फिर चार फंदे, एक दो तीन चार, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिना। ये दो फंदे दो का एक जो बना रहे थे उसी में आपको इस तरीके से बीनने हैं। अब देखिए सारी इसी तरीके से बीनते हुए बनानी है। अब देखिए मैं इस तरीके से बीनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। ये हम दो फंदे दो का एक करा रहे थे वो वाला है। अब देखिए एक दो तीन चार, चार फंदे बीनने के बाद धागा अपनी ओर, एक फंदा ये हम दो फंदे दो का एक करा रहे थे वो वाला है। धागे पीछे लास्ट में तीन फंदे रहता है, एक दो फंदे सीधे, लास्ट का एक फंदे उल्टी भी।
अब देखिए इस तरीके से बिनने के बाद इसकी सीधी साइड से बहुत ही आसान से मैं बनाने का तरीका बता रही हूँ, ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट फंदा बिना बिना अब देखिए दो, दो फंदे बिनने के बाद सीधी का अगली तरफ का उल्टी फंदे है, इसको आपको दो फंदे एक साथ दो का एक बनानी है। देखिए फिर एक दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद सीधी का अगली तरफ का
दो फंदे एक साथ दो का एक। देखिए एक दो तीन, तीन फंदे बिनने के बाद सीधी का अगली तरफ का दो फंदे एक साथ दो का एक, इस तरीके से बनाइएगा। मैं इसी तरीके से बीनती हूँ। अब देखिए इस तरीके से बीनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ, एक दो तीन, लास्ट में फिर दो फंदे एक साथ दो का एक, इस तरीके से बनाइएगा। ये घटाई है। अब देखिए इधर और इधर हम लास्ट में सिलाई से कनेक्ट करेंगे। अब देखिए इसका बैक साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे। अब देखिए इसमें एक दो तीन, तीन फंदे सीधी बिनाई। अब इसमें हम घटाई कर रहे थे, ये वाला उल्टी बिनाई इस तरीके से बिनने हैं, धागे पीछे फिर तीन फंदे सीधी बिनाई, एक दो तीन, तीन फंदे सीधी बिनाई। अब देखिए धागा अपनी ओर, ये घटाई का है इसलिए उल्टी बिनाई, धागे पीछे तीन फंदे सीधी बिनाई, एक दो तीन, धागा अपनी ओर घटाई का है ये, इसमें हम उल्टी बिनाई। देखिए इस तरीके से बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ, ये घटाई का है इसलिए उल्टी बिनाई, धागे पीछे एक फंदे सीधी बिनाई, लास्ट का एक फंदे उल्टी बिनाई, इस तरीके से बनानी है। अब देखिए इसका सीधी साइड से फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना। अब देखिए ये सीधी है, सीधी का अगली तरफ का फंदे लेकर दो फंदे एक साथ दो का है। फिर देखिए एक दो, दो फंदे बिनने के बाद फिर दो फंदे एक साथ दो का एक, फिर दो फंदे बिनने हैं, एक और ये दो, फिर दो फंदे एक साथ दो का एक, इसी तरीके से बनाते जाना है। मैं इसी तरीके से बीनती हूँ। अब देखिए इस तरीके से बीनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ, एक और ये दो फंदे बीनने हैं, लास्ट का दो फंदे दो का एक, इस तरीके से बनाएंगे। अब देखिए इसका दूसरी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना धागे पीछे एक फंदे और ये दो फंदे सीधी बिनाई। अब देखिए ये कटाई क्या है, इसमें आपको उल्टी बिनाई बिनने है, धागे पीछे एक और ये दो फंदे सीधी बिनाई। ये घटाई का है, इसमें आपको उल्टी बिनाई बिनने है, धागे पीछे एक और ये दो सीधी बिनाई, धागा अपनी ओर, ये घटाई का है इसलिए उल्टी बिनाई, इस तरीके से बनानी है। धागे पीछे एक और ये दो सीधी बिनाई, धागा अपनी ओर, ये घटाई का बिनने के बाद लास्ट का एक फंदे उल्टी बिनाई, इस तरीके से बनाइएगा। अब देखिए इसका सीधी साइड से सीधी और उल्टी दो फंदे दो का एक। अब फिर देखिए धागा अपनी ओर एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे सीधी और उल्टी फंदे दो फंदे दो का एक, इसी तरीके से बनानी है। एक फंदा उल्टा, धागे पीछे सीधी और उल्टी फंदे दो फंदे दो का एक, इस तरीके से घटाई करिएगा। मैं इस तरीके से घटाई करते हुए लास्ट में आ रही हूँ। एक फंदे बीनने के बाद दो फंदे एक साथ दो का एक।
देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। अब देखिए इसका बैक साइड से, बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना उतारना है। धागे पीछे एक फंदे सीधी बिनाई, जो हम दो फंदे दो का कर रहे थे उसको आपको उल्टी बिनाई बिनने हैं। देखिए ये वाला सीधी बिनाई, ये दो फंदे दो का कर रहे थे इसको आपको उल्टी बिनाई। इस तरीके से बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। एक फंदे सीधी बिनाई, लास्ट का एक फंदे उल्टी। देखिए इस तरीके से बनाइएगा, जिसकी वजह से ये डिजाइन सीधी की तरफ बनकर आता है। अब देखिए ये आपको बाद में सिलकर जोड़ाई करके बनानी है। अब देखिए फिर इसका ऊपर घटाई करेंगे, ये घटाई हो चुका है इसलिए इसको बिना बिना उतारेंगे। अब देखिए दो फंदे एक साथ दो का एक, देखिए इस तरीके से। फिर ये दो फंदे एक साथ दो का एक, सीधी और उल्टी फंदे दो फंदे एक साथ दो का एक बनानी है। और ये सीधी और उल्टी फंदे दो फंदे दो का एक, इस तरीके से आपको बनाते जाना है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ रही हूँ। दो फंदे एक साथ दो का एक, फिर ये दो फंदे एक साथ दो का एक। अब देखिए ये डिजाइन का फंदे सिर्फ बाकी है इसमें। अब ये इस तरीके से बनकर आ रहा है, ये आपको सिलाई करके बनानी है। अब इसका ऊपर आपको फंदे बंद करनी है। ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। ये साइज़ का हिसाब से आप छोटा और बड़ा साइज़ का बना सकते हैं। और ये कलाई का हिसाब से फंदे लेकर बनाइएगा, ये आपको सिलना है ये वाला हिस्सा। अब देखिए मैं इसका ऊपर ये सुई में धागा डाल चुकी हूँ। अब इसमें आपको एक एक करते हुए ये सारी फंदे सुई में डालनी है। देखिए इस तरीके से। और इधर गांठ लगाएंगे। आप चाहे तो ये सारी फंदे में फिर एक बार सिल सकते हैं, जिसकी वजह से ये मजबूत बन जाए। अब देखिए मैं सारी फंदे में एक बार लगा रही हूँ। फिर से लगाने के बाद धागे में लग ज़रूर लगाइएगा। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है। इसका ये उल्टी साइड से आपको सिलाई करनी है ये वाला हिस्सा। अब देखिए इसमें किस तरीके से सिलाई करनी है। अब देखिए इधर का एक फंदे लेना है और इधर का एक फंदे, इस तरीके से लेकर आपको सिलाई करनी है। फिर इधर का एक फंदे लेना है और इधर का एक फंदे, इस तरीके से लेते हुए सिलाई करनी है। मैं सारी इसी तरीके से सिलाई करती हूँ। देखिए इस तरीके से सिलाई करते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। ये लास्ट का फंदे है, इस तरीके से इधर धागे में लक लगानी है, फिर एक बार सिलने हैं, फिर इसी धागे में आपको लक लगानी है। देखिए इस तरीके से। अब देखिए ये धागा आप लग करके कट कर सकते हैं। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ रहा है, ये सीधी साइड से इस तरीके से बनकर आ रहा है। देखिए बहुत ही सुंदर है। और ये कलाई का हिसाब से आपको बनानी है, ये कलाई के हिसाब से आप फंदे लेकर बनाइएगा ये वाला हिस्सा, और इसी तरीके से आपको बनानी है।
ये आप आसानी से किसी भी साइज में बना सके, इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ। और इसमें मैं डोरी भी लगाना बताऊंगी, जिसकी वजह से आप आराम से बच्चे को लगा सके। इस हिस्से में हम डोरी लगाएंगे, पर इसमें हम कोई भी होल बनाए भी नहीं बिन रहे हैं, पर इसका ऊपर डोरी आसानी से डाल सकते हैं। अब डोरी किस तरीके से बनानी है और किस तरीके से डालनी है वो मैं दिखाना जा रही हूँ, जिसकी वजह से आप आराम से डोरी इसमें डाल सकें। अब देखिए इसके लिए सर्कल बनानी है, सर्कल के पीछे धागा लेकर जाना है और ये धागा आपको खींचना है। देखिए इस तरीके से, और धागा अलग करिएगा। धागा अलग करने के बाद इसका ऊपर चेन डालनी है, एक दो तीन चार, इस तरीके से आपको फंदे डालते हुए जाना है। मैं इसी तरीके से फंदे इसमें डालती हूँ। साइज का हिसाब से फंदे आप कम बेसी करा सकते हैं। मैं इतनी चेन डाल चुकी हूँ, चेन आप कम बेसी करा सकते हैं। अब देखिए एक चेन छोड़कर दूसरी चेन से आपको स्लिप स्टिच बिनाई बिनने हैं। देखिए इस तरीके से चेन में लेकर जाना है, फिर इधर धागा लेकर आना है, फिर लूप से बाहर निकलना है। इस तरीके से हम बनाएंगे। ये आप सिर्फ चेन डालकर भी डोरी बना सकते हैं। इसमें मैं थोड़ी मोटे वाला डोरी बना रही हूँ। देखिए इस तरीके से बिनते हुए मैं लास्ट में आ रही हूँ। देखिए इस तरीके से बनानी है। इतनी बनाने के बाद ये दोनों धागा मैं इस तरीके से लॉक लगा रही हूँ। अब देखिए ये दोनों धागा मैं कट करती हूँ। धागा कट करने के बाद अब देखिए इधर हम डोरी लगाएंगे। डोरी आप कोई भी तरीके से बना सकते हैं, ज़रूरत नहीं है कि इसी तरीके से डोरी बनानी है। अब देखिए इसमें इस तरीके से डोरी लगानी है। अब देखिए ये बिना होल का भी ये डोरी आराम से डल जाता है। अब देखिए इधर निकालने के लिए आपको इधर से ये वाला हिस्सा डालने हैं। देखिए इस तरीके से। अब देखिए एक बार आपको अंदर की ओर से और एक बार आपको बाहर की ओर से इस तरीके से डोरी डालनी है। देखिए ये डोरी इस तरीके से डालते हुए बनानी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से पूरी राउंड डोरी डालते हुए आ रही हूँ। अब देखिए ये बीच सेंटर में ये वाला डोरी मैं निकाल रही हूँ। इस तरीके से आपको बनानी है। अब देखिए इसमें डोरी डल चुका है और ये डोरी इस तरीके से लगाई जाता है। बहुत ही इजी है, आप भी जरूर ट्राई करिए। दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। अभी तक Dipa knitting चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत ही जल्दी बहुत ही सुंदर ये gloves मतलब Mitten तैयार होकर रेडी हो चुका है। ये बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं दूसरी नई वीडियो में, तब तक के लिए Dipa knitting चैनल धन्यवाद।